हेलो एवरीवन तो देखिए यहाँ पे मैंने सोचा बच्चे लोग को बहुत जिद था कि मैं केक खाऊं तो मैंने सोचा कि मैं सूजी का ही केक बना देती हूँ। तो यहाँ पे सूजी का केक मैं बनाई, बहुत ही यम्मी बनी और बहुत ही सॉफ्ट बनी थी। तो स्पंजी केक बनती है गाइस तो आप लोग इसे ट्राई ज़रूर करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो सूजी का केक है, बहुत ही टेस्टी बनी है तो आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैं क्या क्या ली हूँ आप लोग को बताऊँगी। और गाइज़ मैं एक बात और बताना चाहती हूँ कि मेरा इसमें का एक वीडियो डिलीट हो गई है, मैं आपको बोल के बता देती हूँ कि मैं इसे कैसे बनाई हूँ। तो एक वीडियो थी इसमें का मेरा डिलीट हो गई है। तो इसे बनाने के लिए मैं एक कटोरी सूजी ली थी और आधा कटोरी चीनी और आधा कटोरी के लगभग मैं दूध डाल के और इसे मैं मिक्स करके देख सकते हैं आप लोग ढक के रखे हुए हैं पंद्रह बीस मिनट के लिए। तो सूजी, दूध और चीनी, दूध गर्म होनी चाहिए, तीनों को मिला के अच्छे से घोल के और मिक्स करके इसे ढक देना चाहिए पंद्रह से बीस मिनट। तो यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट हो गई है और यहाँ पे मेरा वो जो केक का मेकर है वो भी रेडी हो गई है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ इनो। तो आप लोग ध्यान रखें कि जब भी ये बनाने के लिए जाएँ तभी इनो डालें, पहले से इनो डाल के नहीं रखें। तो सिर्फ मैं सूजी और दूध और चीनी डाली थी, आधा जितना सूजी है उसका आधा चीनी डालें। और यहाँ पे देखिए इसमें मैं पहले तेल लगाई, उसके बाद थोड़ी सी मैदा से उसको ग्रीस कर दी थी तेल के बाद, और इसमें डाल दी हूँ क्योंकि करने से केक सटेगी नहीं। और यहाँ पे थोड़ी सी हिला देनी है और यहाँ पे थोड़ी सी मैं फूड कलर मिला दी थी क्योंकि बच्चे का मन था कि ऑरेंज कलर का केक चाहिए, मुझे वाइट नहीं चाहिए, तो मैंने फूड कलर मिला दी। मेरे पास कुछ भी नहीं थी और बच्चे को जिद था कि मैं केक खाऊं ही खाऊं। तो और यहाँ पे मैं डाल दी हूँ ड्राई फ्रूट्स, तो इसमें मैं देख सकते हैं। तो गाइज अगर ये ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ घर पे अवेलेबल रहेगा तभी मैं केक बनाऊंगी, तो मैं आप लोग को सूजी की केक बनाने के लिए बता रही हूँ। यहाँ पे कढ़ाई गर्म हो चुकी है और यहाँ पे देख सकते हैं एक प्लेट रख के इसे इस तरह से रख देना है और शुरू में फ्लेम को पाँच मिनट तेज़ रखना है, उसके बाद एकदम धीमी कर देना है। और यहाँ पे बीस से पच्चीस मिनट तक के, तीस से सॉरी तीस से चालीस मिनट तक के इसे ढक के रखना ही रखना है और इसे इस तरह से चेक कर लेना है। देख सकते हैं स्पून में कुछ भी नहीं लगी है, तो समझिए कि केक रेडी हो गई है। तो मेरा केक गाइज ये रेडी हो गई है। तो इसे मैं दस मिनट के लिए ठंडा होने दूंगी और उसके बाद आप लोग को बताती हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही यम्मी वाली केक बनी है।
तो गाइज़ यहाँ पे किनारे से इसे मैं छुड़ा के छोड़ देती हूँ, क्योंकि इसे अभी थोड़ी गर्म है, इसलिए मैं इसे अभी नहीं निकालूँगी। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरी केक ठंडा हो गई है तो यहाँ पे आप लोग को निकाल के बताती हूँ। तो देखिए गाइज़ यहाँ पे मेरा केक ये कितनी अच्छी रेडी हो गई है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना, बच्चे लोग अगर आपका जिद करे और कुछ भी घर में नहीं रहे तो सूजी का केक बना डालें। बच्चे लोग बहुत ही चाव से खाते हैं और बहुत ही अच्छी बनती है। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। अगर सब्सक्राइब मेरे चैनल को कर दीजिएगा तो मुझे भी सपोर्ट हो जाएगी और आप लोग को हेल्प हो जाएगी कि मैं जो भी वीडियो डालूँगी आप लोग के पास सबसे पहले पहुँचेगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं केक बना के रेडी की हूँ। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में और अपने दोस्त के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा कि उन लोग को भी आसान हो जाए और मुझे भी हेल्प हो जाए। गाइज़ मुझे हेल्प की बहुत ज़रूरत है। मैं आप लोग को कभी बता चुकी हूँ कि मुझे हेल्प चाहिए और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।